गर्मियों के मौसम में फलों का juice हमारे सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी watermelon juice की रेसिपी, जिसे कि बनाना बहुत ही आसान है। तो फ्रेंड्स प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो चलिए इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो watermelon juice बनाने के लिए सबसे पहले हम तरबूज को छील कर उसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे और इसमें जो भी बीज रहते हैं ना उसे निकाल लेंगे। और मैंने यहाँ पे 1 केजी तरबूज लिए हैं, जिसमें कि 3 ग्लास juice आराम से बन जाएंगे। तो अब सबसे पहले इन तरबूज के टुकड़ों को हम ब्लेंडिंग जार में डालेंगे। और यहाँ पे मैंने ये जो ब्लेंडिंग जार यूज़ किए है ना, ये साइज़ में थोड़ी सी छोटी है, जिसकी वजह से मैंने यहाँ पे तरबूज को 2 बार ब्लेंड किए हैं। अगर आपके पास बड़ी ब्लेंडिंग जार हो तो आप एक बार में ही सभी तरबूज को ब्लेंड कर सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा चीनी भी डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे 3 ग्लास के अकॉर्डिंग 2 बड़े चम्मच चीनी डाला है। वैसे आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग थोड़ा सा चीनी ज़्यादा या फिर कम भी कर सकते हैं। अगर तरबूज ज़्यादा मीठा हो तो चीनी थोड़ा सा कम डालें और अगर कम मीठी हो तो थोड़ा सा ज़्यादा डालें। और बस तरबूज को अच्छे से स्मूथ और फाइन होने तक इसे हम ब्लेंड कर लेंगे। तो देखिए आधा से 1 मिनट में ये एकदम अच्छे से ब्लेंड हो चुका है। तो अब इसे हम एक छलनी की मदद से छान लेंगे ताकि इसमें जो भी बड़े टुकड़े या फिर रेसे या फिर गलती से 1-2 सीड रह गए हो तो वो अलग हो जाएं। और बस सेम तरीके से ही बचे हुए सभी तरबूज को भी मैंने ब्लेंड कर लिया है और इसे भी हम छान लेंगे। और लास्ट में ये जो तरबूज के पल्प रह जाते हैं ना, इसे हम थोड़ा सा इस तरीके से प्रेस करते हुए निकाल लेंगे ताकि कुछ भी वेस्ट ना हो। तो देखिए ये juice ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है और आप इसके कलर को देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा कलर आया है। अब इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए इसमें हम आधी छोटी चम्मच ये काला नमक ऐड करेंगे। साथ ही इसमें हम आधा ये नींबू का रस भी डालेंगे, जिससे कि ये juice पीने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और बस इसे हम एक बार अच्छे से मिला लेंगे। और अब ये watermelon juice पूरी तरह से रेडी हो चुका है। आप इसे चाहे तो ठंडा करने के लिए कुछ देर के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं या फिर ठंडा ठंडा सर्व करने के लिए इसमें आप कुछ आइस के क्यूब भी डाल सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे अब हम सर्व कर लेते हैं। गर्मी के मौसम में आप इस watermelon juice की रेसिपी को अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चे हो या बड़े, सभी लोग इसे बहुत पसंद करेंगे। सर्व करने के लिए मैंने यहाँ पे ग्लास में कुछ आइस के क्यूब और थोड़ा सा यहाँ पे मैंने पुदीना के पत्ते भी डाले हैं। इस पुदीना लीफ से इसमें फ्लेवर ना बहुत ही अच्छा आता है, तो घर में अवेलेबल हो पुदीना लीफ तो आप ज़रूर से डालें और ना हो तो आप स्किप कर दें। अब लास्ट में गार्निशिंग के लिए इसमें मैंने ये लेमन के स्लाइसेस भी डाले हैं। वैसे ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लें और SUBSCRIBE करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर से ऑन कर लें ताकि मेरी जितने भी न्यू रेसिपीज़ आए उसके नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।
तो फ्रेंड्स लीजिए, ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी watermelon juice पूरी तरह से ठंडा ठंडा सर्व करने के लिए रेडी हो चुका है। तो आप इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।